एक ऐसी देवी जिनके पास कोई शस्त्र नहीं होता, ये और कोई नहीं मां स्कंदमाता है, जिनकी पूजा हम navratri के फिफ्थ डे पर करते हैं। पर क्या आपको ये पता है कि स्कंदमाता का जो रूप है वो नौ देवियों के रूप के बिल्कुल मध्य में क्यों आता है? बेसिकली जो नौ देवियां हैं वो आश्रम व्यवस्था का प्रतीक होती हैं। माँ शैलपुत्री ब्रह्मचारिणी ब्रह्मचर्य का प्रतीक होती हैं। उसके बाद चंद्रघंटा, कूष्मांडा, स्कंदमाता माँ गृहस्थ आश्रम का प्रतीक होती हैं। माँ कात्यायनी काल रात्रि वानप्रस्थ का प्रतीक होती हैं। महागौरी रूप में माँ संन्यास धारण करके सिद्धिदात्री बन जाती हैं। तो स्कंदमाता रूप में माँ एक ट्रांजिशन को रिप्रेजेंट करती हैं, जहाँ पर वो अपनी गृहस्थी को छोड़कर वन की ओर प्रस्थान करती हैं, धर्म की स्थापना करने और सारे असुरों का मर्दन करने। तभी आप देख सकते हो कि कूष्मांडा रूप में माँ के पास इतने सारे शस्त्र हैं, पर स्कंदमाता रूप में एक भी शस्त्र नहीं है, बस कमल है हाथों में। क्योंकि स्कंदमाता के रूप में माँ अपनी गृहस्थी में सीखी हुई सारी विद्याओं को, कलाओं को और शस्त्रों को अपने बेटे स्कंद को देकर वानप्रस्थ में एंटर करती हैं। इसी वजह से माँ के सारे शस्त्र स्कंद के हाथों में होते हैं और माँ का जो कमल है वो एक नए जीवन और नई बिगिनिंग का रिप्रेजेंटेशन होता है। अब एक और देवी हैं नौ रूपों में जो कि शस्त्र धारण नहीं करती हैं, उनका नाम आप हमें कमेंट में बताएंगे। आज के लिए बस इतना ही। May the Shakti be with you.